मेरे आदमी की जान की खतरा है, मुझे डर है कि मेरे आदमी रास्ते में चलते हैं, कहीं भी किडनैप कर ले, कुछ भी कर ले, उसको कर रही कर रही सजा दी जाए योगी मोदी जी की सरकार में।
जो वर्दी में था वो पुलिस की वर्दी में पिस्टल विस्टल लटकाए हुए दो स्टार था। तो उसने मेरे को दो लाख रुपए की मांग की। फिर मैंने जिन नंबरों पर पैसा डाला था उन नंबरों पर मैंने मतलब फ़ोन करके पता चलाया कि वो कुलदीप सिंह नाम का म्याने गांव का रहने वाला है वो।
दोस्तों, एक कहावत तो आपने सुनी होगी, किसी के घर में आग लगे और कोई तापे। ये कहावत सटीक बैठती है फौजी साहब के ऊपर। रिटायर्ड फौजी और उनकी पत्नी इस वक्त मेरे पास में है। इन्हीं के ऊपर ये कहावत इसलिए सटीक बैठती है क्योंकि एक ठग ने इन्हें ठग लिया इनके आपस में झगड़ा होने की वजह से। इन दोनों में आपस में झगड़ा हो जाता है, किसी बात को लेकर छोटी मोटी कहा सुनी हो जाती है, जिसको लेकर जो इनकी पत्नी है वो नाराज होकर अपने मायके चली जाती हैं। अब ठग को, जो ठग है उसको पता चल जाता है कि इनमें आपस में कहा सुनी हो चुकी है। अब ठग इनके पास पहुंचता है और ठग कहता है कि जो तुम्हारी पत्नी है उन्होंने मुकदमा दर्ज करा दिया है तुम्हारे ऊपर, अगर मुकदमे से बचना है तो तुम्हें दो लाख रुपए की रकम मुझे देनी होगी ताकि मैं तुम्हें बचा सकूं। कितने पैसे इन्होंने दिए, किस तरह से ठग इनके पास पहुंचता है, वो पूरी दास्तान इन्हीं की जुबानी में सुनूंगा। आज इस वक्त ये हमारे ऑफिस में मौजूद है बुलंदशहर में, हालांकि मथुरा के रहने वाले हैं और खुर्जा के पास के गांव की ये जो है इनकी पत्नी है वो रहने वाली है। आ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रविंदर सिंह है जी।
आ, पूरा एड्रेस क्या है आपका?
मेरा नाम रविंदर सिंह सन ऑफ श्री वीरपाल सिंह, गांव सिकंदरपुर, तहसील माट, जिला मथुरा का रहने वाला हूँ मैं।
क्या हुआ, जो ठग है क्या कहकर आपके पास पहुंचा, किस तरह से आपसे पैसे ठगे थे उसने?
वो मेरे पास पहुंचा और बताया कि आपकी बीवी ने आपके ऊपर मुकदमा कर दिया है, अभी आप कुछ लेन देन करो तो उसका जो निपटारा करा दूंगा और मैं सुलहनामा करा के आपकी बीवी को आपके घर भेज दूंगा। तो मैंने पूछा कि कितने पैसे लगभग आपको कुछ बताओ, क्यों वर्दी में था वो, पुलिस की वर्दी में पिस्टल विस्टल लटकाए हुए दो स्टार था। तो उसने मेरे को दो लाख रुपए की मांग की। मैं बोला भाई दो लाख रुपए तो मेरे पास नहीं है इस टाइम। तो एक लाख रुपए नगद और चौंतीस हज़ार रुपये उसने तीन नंबरों पे फ़ोन पे से मेरे से डलवाए थे और उस तरीके से वो लेके चला गया। जब करीबन पाँच छः दिन बाद में मेरी बीवी घर पर अपने आप ही आ गई स्वतः ही बच्चों को लेके, तो मैंने पूछा कि भाई तुमने ऐसा क्यों किया, मेरे ऊपर मुकदमा कायम क्यों किया? तब उन्होंने बताया कि हमने तो कोई मुकदमा नहीं किया। तब फिर मैंने जिन नंबरों पर पैसा डाला था उन नंबरों पर मैंने मतलब फ़ोन करके पता चलाया कि वो कुलदीप सिंह नाम का म्याने गांव का रहने वाला है वो।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम सुमन है।
क्या झगड़ा हो गया था ऐसा जिसको लेकर आप रूठ कर घर चली गई थी?
सर जी ऐसा कोई झगड़ा नहीं हुआ था, आपस का ही मैटर था, थोड़ा बहुत हो गया था। मैं बोली मायके में जाके मैं इनकी मैं घर पे नहीं आ रही हूँ, अभी मैं छुट्टी काट रही हूँ, बच्चों को लेके साथ में थी, इसीलिए मैंने की मैं अभी नहीं आ रही।
अच्छा।
यही बोला था मैंने। मेरे आदमी को कुलदीप ने ठगा।
तो आपको अपनी पत्नी के ऊपर इतना विश्वास नहीं रहा कि वो इस तरह से छोटी मोटी सी बात पे जाके मुकदमा कर सकती है?
नहीं, वो वाली बात नहीं, उन्होंने फ़ोन को भी मेरे को डिस्कनेक्ट कर दिया था तो मेरे को कुछ दिल में हाँ तो
अच्छा अच्छा गुस्से में आपने फ़ोन काट दिया था।
हाँ मैंने फ़ोन काट दिया था, मैंने किया मैं नहीं आने की, मैं आऊँगी तो
हाँ।
मैं नहीं आ रही।
अपनी मर्ज़ी से आऊँगी।
हाँ इसलिए आपको लगा कि जो है मुकदमा दर्ज हो चुका है। कौन सा अच्छा फिर क्या हुआ?
हाँ हाँ। फिर क्या, फिर मैंने उनको फ़ोन किया, फ़ोन कुलदीप को तो म्याने का पता चला कि म्याने गांव का, तो म्याने गांव में मेरी बहन भी है।
हम्म।
मैं अपनी बहन के यहाँ पर पहुंचा, उन्होंने बताया कि ये तो बहुत बड़ा ठग है।
हम्म।
फिर मैं इस कुलदीप के घर पे भी गया। घर पे जाने के बाद इसने मेरे को पिस्टल मेरे ऊपर तान दी और बोला कि दोबारा से इस मामले में बा, इस बाबत में बात की तो मैं तुझे गोली से मार दूंगा।
हम्म। अच्छा।
ये मेरे को बोला था।
इनसे भी कहा, इनसे हमने अपने नंदियों से भी कहा था तो इनको भी धमकी दी, भाई तुम बीच में मत पड़ना, हम
हैं? हम्म।
तुम बीच में मत बोलो, हमारा आपस का बैठ रहा है, हम
आपस का मैटर है सुलझा लेंगे।
अच्छा
हाँ जी,
सुलट लेंगे।
आपस का मैटर है।
आपस का मैटर।
अच्छा जब तुम घर वापस लौटती हो तो अपनी मर्ज़ी से कै दिन के बाद आ गई थी?
आ, मैं आ गई थी भाभी के जापे करने के लिए रुकी थी मैं तो, बच्चा हुआ था भाभी पे तो जापे करने के बाद ही चली गई थी, दस ग्यारह दिन बाद ही।
हम्म। हम्म। दस ग्यारह दिन के बाद। अब तुम घर पहुँची फिर क्या पता लगा तुम्हें?
पता लगा कि तू तो मेरे पे केस कर रही थी, मैंने कि मैंने तो तुम्हारे पे कोई केस नहीं किया है, कि इतने इतने पैसे गए म्याने का ले गया है, मैंने कि ले गया होगा चलो चलते हैं लेने के लिए।
हम्म। हम्म।
फिर उसने इनको धमकी दी इनसे।
फिर आपको धमकी दी।
मेरे को धमकी न, मैं ही गया था अकेला उसके घर, तो इनको अपनी बहन के यहाँ छोड़ दिया था मैंने।
दोनों पति पत्नी गए थे वहाँ? अच्छा। अच्छा अच्छा।
मैं अकेला ही गया था उसके घर पे।
तो उसे ये कैसे पता चला? आपकी बहन का घर आपके घर से कितनी दूरी पर है?
मेरे घर से नहीं, कुलदीप के घर से मेरी बहन के घर में एक ही घर में।
आपकी बहन आपकी जो बहन है
नंदे वगैरह जाते थे ना हमारे साथ,
हम्म।
वो कहाँ शादी हुई है उसकी?
म्याना अकलपुर में।
ये कहाँ है? आपके गाँव से कितना दूर है?
ये मेरे गांव से लगभग साठ किलोमीटर दूर है।
साठ किलोमीटर दूर। उसको कैसे पता चल गया कि भाई आप दोनों में मनमुटाव हो गया है?
अब ये तो वो जाने,
ये आते थे ना हमारे यहाँ म्याने में आते थे, नंद और नंदियों के पास आते थे ये हमारे हस्बैंड जी, तो इनको लेके गांव जाते थे तो खबर पड़ जाती है जब मोहल्ला पड़ोस में बात होती है तो उनके कानों कान खबर चली गई है, तो उन्होंने इसलिए ठगा था ना कि
आपके नंदोई? अच्छा। हम्म। हम्म।
उसका फायदा उठाया उसने,
अब मैं फैसला करवाऊंगा।
अच्छा।
उसने
आप अपनी बहन से बता देते होंगे कि ऐसा हो गया है।
जी जी, फोन पे जैसे
जाते थे गाड़ी लेके
अच्छा।
गाड़ी लेके भी गया हूँ एक दो बार।
एक दो बार।
हाँ, मैं एप्लीकेशन दिया है रऊपुरा थाने में।
एप्लीकेशन दे दी है।
जी।
मैं एक बात कहूँगा, सबसे पहले तो हमें अपने रिश्तों पर विश्वास होना चाहिए। एक दूसरे पर पति पत्नी का विश्वास ऐसा अटूट होना चाहिए कि मेरी पत्नी इस तरह का कदम नहीं उठा सकती। आपको अगर फ़ोन काट भी दिया था तो उनको जाना, आपको पहले जाना चाहिए था ना कि भाई मैं किसी को या भेज देते कि वहाँ पर।
सर जी ये भगाए, सर जी बहकाए में आ जाते हैं बहुत जल्दी, कहते हैं ना फौजी आदमी इंटेलिजेंट होते हैं, लेकिन कुछ नहीं, जो जैसा बोल देता है उसके ऐसे ही चक्कर में आ जाते हैं। कोई एक लाख मांगे, दो लाख मांगे, तुरंत निकाल के दे देते हैं, ये नहीं देखते क्या करना चाहिए समय पे हमें।
हम्म। हाँ, इसी बात की नाराज़गी है हैं?
<laughs> हाँ, यही है।
पै, पैसे जो है वो दूसरों को ऐसे ठगों को जो है लुटा देते हो। खैर फ़िलहाल ये लोग ठगे जा चुके हैं और सिर्फ़ इसी बात का ये वजह है कि जो ठगे गए हैं आपस में विश्वास नहीं रहा। अगर आपस में विश्वास रहा होता और इन्हें ये होता कि मेरी पत्नी ऐसा कदम कतई नहीं उठा सकती तो शायद ये ठगे नहीं जाते। हालाँकि पुलिस ने ठग को फ़िलहाल अपनी गिरफ्त में ले लिया है।
हाँ जी, मेरी सर योगी सरकार से ये प्रार्थना है कि जिसने कुलदीप नाम का लड़का है, जिसने हमारे साथ में पैसे देने का लेन देन लिया है, किया है, उसे कर्री से कर्री सजा पाई जाए। मैं इतना ही कहना चाहती हूँ बस। जान, मेरे आदमी की जान की खतरा है, मुझे डर है कि मेरे आदमी रास्ते में चलते हैं, कहीं भी किडनैप कर ले, कुछ भी कर ले। मैं उसकी इसीलिए समाचार पे बोलना चाह रही हूँ कि मेरे आदमी की जान लेवा है वो आदमी, उसको कर्री ते कर्री सजा दी जाए योगी मोदी जी की सरकार।